Hello and welcome to Asset Guide YouTube channel. अगर आप अपने OneLife account को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, ओपन नहीं कर पा रहे हैं, आप पासवर्ड रीसेट करने में आपको अकाउंट not found या यूज़र not found का एरर आ रहा है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। यहाँ पर हम डिटेल से सारी चीज़ों को जानेंगे, तो चलिए देख लेते हैं एक एक करके। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि अकाउंट एक्सेस क्यों नहीं हो पा रहे हैं। अगर आपने एक से ज़्यादा OneLife account बनाए हैं, चाहे वो अपने नाम से या अपनी फैमिली मेम्बर्स के नाम से बनाए हैं, और उसमें कुछ चीज़ें सिमिलर हैं, जैसे कि दो अकाउंट में मोबाइल नंबर सेम है या किसी दो अकाउंट में ईमेल आईडी सेम है और मोबाइल नंबर डिफरेंट है, तो ऐसी कंडीशन में आपको अपने अकाउंट को ओपन करने में प्रॉब्लम हो रही होगी। इस कंडीशन में आपको क्या करना है, उस अकाउंट को ओपन करने के लिए कंपनी को पहले एक ईमेल भेजना है, उनसे रिक्वेस्ट पूछनी है कि हमारे साथ क्या प्रॉब्लम है, वो आपको बताएंगे और उसके बाद आपको जो है उसे सॉल्व करने का प्रोसेस पूरा पता चल जाएगा। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। OneLife account open नहीं हो रहा है, इसके रिगार्डिंग जब कंपनी को मेल किया गया है तो उनका रिप्लाई कुछ इस प्रकार आया है कि आपका ये ईमेल आईडी जो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, ये एक से ज़्यादा अकाउंट में एक से ज़्यादा मेंबर ने यूज़ किया है, इसलिए आप अकाउंट अपने अकाउंट को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं। अब इन्होंने बताया कि करंट सिस्टम में मल्टीपल प्रोफाइल को एक प्रोफाइल के साथ मर्ज कर दिया गया है और अब आपको अकाउंट ओपन करने के लिए बार बार लॉग इन और लॉग आउट करने की ज़रूरत नहीं है। आप एक ही अकाउंट से मल्टीपल अकाउंट को स्विच कर करके देख सकते हैं। तो अगर आपकी मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी कई सारे अकाउंट में दी गई है और उन सभी पर केवाईसी अलग-अलग है, तब भी आपको ये दिक्कत हो रही है। और अगर आपने एक ईमेल आईडी को कई मोबाइल नंबर के साथ यूज़ किया है तब भी आपके साथ ये दिक्कत होगी। तो आपको नए सिस्टम को एक्सेस करने के लिए चाहिए कि आपके सभी अकाउंट में एक ही मोबाइल नंबर और एक ही ईमेल आईडी हो, तो ये आपको कंपनी के थ्रू चेंज कराना होगा और कंप्लायंस टीम इस सारे मैटर को हैंडल कर रही है। तो आपको क्या करना होगा, उसके लिए थर्टी यूरो की फीस देनी होगी। यहाँ पर लिखा है थर्टी यूरो की फीस देने पर आप अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी सब कुछ चेंज करा सकते हैं और अपने मल्टीपल प्रोफाइल को एक प्रोफाइल के अंदर ही मर्ज करवा सकते हैं। ठीक है, अब आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपको यहाँ पर एक copy of document that could serve as a proof of ID, तो आपको आईडी प्रूफ आपका देना होगा और नया ईमेल आईडी देना होगा जिस पर आप अपने नए अकाउंट को एक्सेस करना चाहते हैं। अब पेमेंट कैसे करना होगा तो उसके बारे में भी इन्होंने बताया है। The fees can be paid by a bank wire and BTC only, तो आप बिटकॉइन में या फिर बैंक के थ्रू उनको पेमेंट ट्रांसफर कर सकते हैं। और किस मेथड से कर रहे हैं ये आपको कंपनी को पहले से ही इन्फॉर्म करना होगा, क्योंकि तब जब आपको पेमेंट डिटेल प्रोवाइड कराई जाएंगी तभी आप थर्टी यूरो का पेमेंट कर सक कर पाएंगे। आगे इन्होंने लिखा है thank you for choosing the One Life network, best regard One Life support team. तो ये वन लाइफ सपोर्ट टीम की तरफ से मैसेज था। अगर आपका भी अकाउंट ओपन करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप इसी तरीके से कंपनी को कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और वहां से आपको पेमेंट डिटेल मिल जाएगी। आप वहां पर थर्टी यूरो पेमेंट करके अपना आईडी प्रूफ देकर अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं।